नमस्कार दोस्तों आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं इस हाफ स्वेटर का मेजर्मेंट लेके आई हूँ यह स्वेटर मीडियम सैज का है इसकी लंबाई देखिए यहाँ यह बॉर्डर के नीचे से इसकी लंबाई उढ़े तक इसकी लंबाई साड़े 20 इंच है और अगर टोटर लंबाई देखें तो लगबग पॉने 29 इंच पॉने 29 इंच इसकी तोटर लंबाई है और इसका और इसका शुल्डर देखें तो सत्रा इंच, इसका शुल्डर सत्रा इंच है इसका बॉर्डर मैंने सो फंदे डाल के बनाया थे सो फंदे में इसका बॉर्डर डाला था और बॉर्डर मैंने एक ये धाई इंच का बनाया है इसका बॉर्डर धाई इंच का बनाया है 100 फंदे बॉर्डर में मैंने डाला है और 10 नंबर की स्लाइस बॉर्डर के बाद मैंने 18 इंच लंबा बुन कर तब मुढ़ा खटाया है अगर मुढ़े की टूटल लंबाई देखे तो ये लगबग 10 इंच है मुढ़े पे मैंने 68 फंदे एक साइट से और 68 फंदे दूसे साइट से उठाया थे यानि टोटल हो गया 136 फंदे 136 फंदे मुढ़े पे मैंने आस्तिन के लिए मुढ़े पे मैंने 136 फंदे टोटल उठाया दूनों साइट से मिला कर एक साइट से 68 फंदे दूसरे साइट से 68 फंदे और गले पे 68 फंदे इस साइट से उठाए और बैक साइट से 38 फंदे उठाए टोटल हुए 174 और एक फंदा ये हमारा सेंटर का हुआ यानि 175 तो गले पे हमारे टोटल 175 फंदे उठे शुल्डर पे मैंने 28 फंदे रखे थे और बॉर्डर के बाद फ्रंट पे मैंने 26 फंदे बढ़ाया थे वैसे तो 10 फंदे बढ़ाया जाते हैं लेकिन डिजाइन के हिसाब से फंदे बढ़ाया जाते हैं यदि फैलने वाला फंदा फैलने वाला डिजाइन होता है तो फंदे कम बढ़ाया जाते हैं और इसमें ये डिजाइन फंदे खाता है यानि इसमें फंदे कम फैलता है ये इसलिए इसमें फंदे जादे बढ़ाया जाते हैं बैक में मैंने सिर्फ 10 फंदे बढ़ा है और फ्रंट में 26 फंदे आप 10 फंदे बढ़ाएगा या फिर डिजाइन के एकॉर्डिंग फंदे बढ़ाएगा तो फ्रेंस ये मीडियम साइज के लिए है बहुत ही फिट आया है और आशा है आपको अपने स्वेटर को बनाने में इ क्यादी आपको मेरा मेजर्मेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें थैंक्स फार वाचिन